Chanakya IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं आनंद प्रकाश आप सबों का अभिवादन करता हूं, नमस्कार करता हूं और आप सबों को जोहार करता हूं। तो चलिए आज हम जो देखने जा रहे हैं जनजातियों की कड़ी में जो 32 जनजाति हैं, 32 tribes, उसकी एक कड़ी में अभी हम जो देखने जा रहे हैं वो है खरवार जनजाति, जिसे हम अगर देखा जाए तो kharwar tribe भी बोलते हैं। चलिए अब देखते जाते हैं, हर चीज को बारीकी से समझते जाते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स के लिए जनजातियों का के बारे में हम लोगों को समझना जानना अत्यंत ही आवश्यक है। चलिए तो देखिए, खरवार जनजाति, kharwar tribe, ठीक है। तो देखिए, खेरवार जनजाति का सर्वाधिक, खेरवार जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण, खरवार जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण Jharkhand के Palamu प्रमंडल में है। किस प्रमंडल में है? Palamu के, आप देखिएगा Jharkhand के Palamu प्रमंडल में है, याद रखिएगा, क्योंकि जो खेरवार जनजाति है इनका बाहुल्य संकेंद्रण, इनका बाहुल्यता Jharkhand के Palamu प्रमंडल में है। ठीक है। The highest concentration of Kharwar tribe is in Palamu division of Jharkhand. ठीक है, चलिए, खेरीझार क्या है? खेरीझार। खेरीझार से आने के कारण इनका नामकरण खेरवार हुआ, याद रखिएगा। Kherijhar, coming from Kherijhar he was named Kherwar. ठीक है, कहां से आने के कारण इनका नामकरण खेरवार पड़ा? तो याद रखिएगा यही खेरीझार। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, Palamu तथा Latehar जिला में, Palamu तथा Latehar जिला में इस जनजाति को क्या बोला जाता है? अठारह हजारी भी कहा जाता है, याद रखिएगा। Palamu तथा Latehar जिला में, Palamu तथा Latehar जिला में इस जनजाति को अठारह हजारी भी कहा जाता है। In Palamu and Latehar district this tribe is also called eighteen Hazari, अठारह हजारी। देख रहे हैं, अठारह हजारी, अठारह हजारी।
अब देखते जाइए, खेरवार जनजाति, खेरवार जनजाति देखिएगा, खेरवार जनजाति, खेरवार जनजाति स्वयं को हरिश्चंद्र रोहिताश्व, हरिश्चंद्र रोहिताश्व का वंशज मानती है। खेरवार जनजाति स्वयं को हरिश्चंद्र रोहिताश्व का वंशज मानती है, अपने आप को इनका वंशज मानती है। Kharwar tribe considers itself a descendant of Harishchandra Rohitashva. देख रहे हैं, खेरवार जनजाति स्वयं को हरिश्चंद्र रोहिताश्व का वंशज मानती है। देखिएगा, यह एक बहादुर लड़ाकू जनजाति है। यह एक बहादुर लड़ाकू जनजाति है। It is a brave fighting tribe. ठीक है, ये बहादुर लड़ाकू जनजाति है। इस जनजाति के लोगों की सत्य बोलने के कारण विशेष प्रसिद्धि है। यानी ये लोग सच के पक्षधर होते हैं, सच्चे बोलने वाले होते हैं और सत्य पर अडिग रहने वाले होते हैं। The people of this tribe have special fame because of speaking the truth. ठीक है, चलिए, यह जनजाति सत्य हेतु अपना सब कुछ, यह जनजाति सत्य हेतु अपना सब कुछ बलिदान करने के लिए प्रसिद्ध है। यानी कि ये सच्चे, ईमानदार और सत्य पर अडिग रहने के कारण ये अपने आप को सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए भी तत्पर रहते हैं अपने सत्य के लिए। This tribe is famous for sacrificing everything for the truth. ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिएगा, खरवार या खेरवार जनजाति का जो संबंध है ये द्रविड़ प्रजातीय समूह से है। किससे है? द्रविड़ प्रजातीय समूह से है। The Kharwar tribe belongs to the Dravidian ethnic group. याद रखिएगा, द्रविड़ प्रजातीय समूह से है, है ना, इनका संबंध द्रविड़ प्रजातीय समूह से है। चलिए, खरवार जनजाति की भाषा, खरवार जनजाति की जो भाषा है ये जो खेरवारी कहलाता है। क्या कहलाता है? खेरवारी। खेरवार जनजाति का भाषा क्या कहलाता है? खेरवारी। लेकिन खेरवारी का संबंध ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से है। देख रहे हैं, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से है। Kharwar tribes language Kherwari, Kherwari is related to Austro Asiatic language family. देख रहे हैं, यानी कि जो खेरवारी जो भाषा है इसका संबंध किससे है? ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिएगा संडर के अनुसार, किन के अनुसार? संडर के अनुसार खरवार जनजाति छह प्रमुख उपजातियों में विभाजित है। संडर के अनुसार, ठीक है ना, ये जो खरवार जनजाति है ये छह प्रमुख उपजातियों में विभाजित हैं। According to Sunder, the Kharwar tribe is divided into six major subcastes. ठीक है, चलिए तो देखिए क्या क्या इनकी उपजातियां हैं। मंझिया, गंझू, घटबंदी, सूर्यवंशी, खेरी, दौलतबंदी खरवार जनजाति भी की उपजातियां हैं। देखिए one two three four five six, ठीक है ना, कि है ना, मंझिया, गंजू, घटबंदी, सूर्यवंशी, खेरी, दौलतबंदी, ये क्या है? खेरवार जनजाति की उपजातियां हैं। खेरवार जनजाति की ये उपजातियां हैं, याद रखिएगा। देखिए मंझिया, गंजू, घटबंदी, सूर्यवंशी, खेरी, दौलतबंदी, Kharwar tribes are also subcastes. ठीक है, मंजिया, गंजू, घटबंदी, सूर्यवंशी, खेरी, दौलतबंदी, ये क्या है? ये खरवार जो जनजाति है उनकी उपजातियां हैं। चलिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं। खरवारों में सामाजिक स्तर का निर्धारण, खरवारों में सामाजिक स्तर का निर्धारण भू संपदा के आधार पर किया जाता है। यानी कि जो खरवारों का जो सामाजिक स्तर है और जिसके पास जितनी अधिक संपत्ति होती है, खासकर भू संपदा, जिसके पास जितनी अधिक जमीन होती है, वही जमीन के आधार पर ही उनका सामाजिक स्तर का निर्धारण किया जाता है। ठीक है, चलिए The social level in Kharwar is determined on the basis of land wealth. ठीक है, चलिए अब देखिए, खरवार जनजाति का प्रमुख पेशा एग्रीकल्चर क्या है? कृषि कार्य है। The main occupation of the Kharwar tribe is agriculture. देख रहे हैं, यानी कि खरवार या खेरवार जनजाति का प्रमुख पेशा क्या है? कृषि कार्य है। देखिएगा, खरवार जनजाति में विधवा पुनर्विवाह को, खरवार जनजाति में जो विधवा विवाह होता है, विधवाओं का पुनर्विवाह होता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है सगाई कहा जाता है, सगाई। याद रखिएगा, यही सब पीटी के लिए, प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Widow remarriage is called Sagai in the Kharwar tribe. यदि विधवा पुनर्विवाह क्या कहलाता है? सगाई। बस इतना याद रखिएगा। चलिए अब देखिए, खरवार जनजाति के ग्राम पंचायत को, खरवार जनजाति के जो ग्राम पंचायत होते हैं ना, उसको क्या बोला जाता है? बैठकी बोला जाता है। बैठकी, बैठकी कहा जाता है, बैठकी। हम लोग भी देखिएगा यहां पर जो गांव के पंचायत होते हैं उसको आम बोलचाल में आज आज हम लोगों का बैठकी है बोलते हैं ना, तो वही चीज है कि खेरवार जनजाति के ग्राम पंचायत को क्या कहा जाता है? बैठकी कहा जाता है। The village panchayat of Kharwar tribe is called Baithki, है नहीं, बैठकी, बैठकी, हिंदी में बोलेंगे बैठकी। तो ये देख रहे हैं खरवार जनजाति या खेरवार जनजाति के बारे में मुख्य जो तथ्यात्मक बातें हैं, जो मूलतः बातें हैं खेरवार जनजाति से संबंधित, उस पे ये बात आप लोगों को फोकस करना है एग्जाम के दृष्टिकोण से। चलिए देखिए, खरवार जनजाति में भोजन के विभिन्न नाम क्या-क्या हैं। खेरवार जनजाति में भोजन के विभिन्न नाम देखिए, कोई भी जनजाति होती है वो लोग भी तो आखिर खाना खाते होंगे, उन लोगों का भी अपना व्यंजन है। तो चलिए, different names of food in Kharwar tribe. तो देखिए, सुबह का खाना, सुबह का खाना को क्या बोलते हैं? लुकमा। याद रखिएगा, सुबह का खाना लुकमा।
ब्रेकफास्ट क्या कहलाता है? लुकमा। ब्रेकफास्ट कहलाता है लुकमा। और दोपहर का खाना क्या कहलाता है? कलेवा। लंच क्या बोलते हैं? कलेवा, कलेवा। और रात का खाना क्या कहलाता है? बियारी, डिनर बियारी। ये नागपुरी में भी दोपहर का खाना कलेवा और रात का खाना बियारी, यही कहा जाता है। तो आपका खेरवार में भी दोपहर का खाना कलेवा और रात का खाना बियारी। डिनर क्या कहलाता है? बियारी। सुबह का खाना क्या कहलाता है? लुकमा। बोल देगा, क्वेश्चन पूछ देगा, लुकमा क्या है या किस जनजाति से संबंधित है, तो याद रखिएगा ये खरवार जनजाति से संबंधित है। और खेरवार जनजाति में ब्रेकफास्ट को, सुबह का खाना को लुकमा बोला जाता है। देखिएगा, खैर वृक्ष से, जो देखते हैं खैर का जो वृक्ष है, पेड़ है, देख रहे हैं ना, खैर वृक्ष से कत्था बनाना, खैर वृक्ष से कत्था बनाना खरवार जनजाति का परंपरागत पेशा है। क्या है? खैर वृक्ष से कत्था बनाना, तो देखते हैं हम लोग पान में कत्था, खैर वृक्ष से कत्था बनाना खरवार जनजाति का परंपरागत पेशा है, याद रखिएगा। Making katha from khair tree is the traditional occupation of Kharwar tribe. ठीक है, चलिए अब आते हैं सिंगबोंगा। सिंगबोंगा खरवार जनजाति के प्रमुख देवता हैं। खरवार जनजाति के प्रमुख देवता क्या हैं? Singbonga. Singbonga is the chief deity of the Kharwar tribe. देख रहे हैं, खेरवार जनजातियों का प्रमुख देवता कौन कहलाए? सिंगबोंगा। खरवार जनजाति का धार्मिक प्रधान, खरवार जनजाति का जो धार्मिक प्रधान है, हर जन हर जनजातियों में हम देखते हैं कि सभी जनजातियों का अलग-अलग धार्मिक प्रधान होते हैं, पुरोहित होते हैं, ठीक है। तो खेरवार जनजाति का धार्मिक प्रधान क्या कहलाता है? पाहन या बैगा कहलाता है। क्या कहलाता है? पाहन या बैगा कहलाता है, बैगा कहलाता है, याद रखिएगा। The religious head of Kharwar tribe is called Pahan और बैगा। पाहन या बैगा कहलाता है, याद रखिएगा।
अब देखिए खरवार जनजाति में देखिएगा, जनजातियां अक्सर जादू टोने में विश्वास रखती हैं। सफेद जादू, काला जादू, हम जनजातियों के परिप्रेक्ष्य में देखते ही हैं ये सब बातें। तो देखिएगा खरवार जनजाति में जादू टोना करने वाले को, खरवार जनजाति में जो जादू टोना करने वाले को, व्यक्ति को माटी कहा जाता है। याद रखिएगा, क्या कहा जाता है? माटी कहा जाता है, माटी। देख रहे हैं, खरवार जनजाति में जादू टोना करने वाले व्यक्ति को माटी कहा जाता है। In the Kharwar tribe the person who practices witchcraft is called mati। ठीक है, यानी कि माटी क्या है तो याद रखिएगा, खरवार जनजाति में जादू टोना करने वाले व्यक्ति को माटी कहा जाता है। चलिए, तो ये था खरवार जनजाति के बारे में। अगले क्लास में हम एक नया जनजाति के बारे, एक न्यू ट्राइब के बारे आप लोगों को बतलाएंगे। तब तक के लिए आप सबों का धन्यवाद, जोहार।